बच्चों, आज हम हिंदी वसंत का पाठ उन्नीस, जैसा कि मैं पहले भी बता चुकी हूँ, आश्रम का अनुमानित व्यय महात्मा गांधी से संबंधित है, वो मैं आपको आगे बताने जा रही हूँ। आप इसे ध्यान से पढ़िए और प्रश्नों के उत्तर देने का प्रयास कीजिए। मेरे अनुमान से इस सब पर कुल पाँच रुपया खर्च आएगा। रसोई के लिए आवश्यक सामान पर एक सौ पचास रुपये खर्च आएगा। स्टेशन दूर होगा तो सामान को या मेहमानों को लाने के लिए बैलगाड़ियाँ चाहिए। मैं खाने का खर्च दस रुपये मासिक प्रति व्यक्ति लगाता हूँ। मैं नहीं समझता कि हम यह खर्च पहले वर्ष में निकाल सकेंगे। वर्ष में औसतन पचास लोगों का खर्च छः हजार रुपये आएगा। मुझे मालूम हुआ कि प्रमुख लोगों की इच्छा यह है कि अहमदाबाद में यह प्रयोग एक वर्ष तक किया जाए। यदि ऐसा हो तो अहमदाबाद को ऊपर बताया गया सब खर्च उठाना चाहिए। मेरी मांग तो यह भी है कि अहमदाबाद मुझे पूरी जमीन और मकान सभी दे दे तो बाकी खर्च में कहीं और से या दूसरी तरह जुटा लूँगा। अब चूंकि विचार बदल गया है, इसलिए ऐसा लगता है कि एक वर्ष का या इससे कुछ कम दिनों का खर्च अहमदाबाद को उठाना चाहिए। यदि अहमदाबाद एक वर्ष के खर्च को खर्च का बोझ उठाने के लिए तैयार न हो तो ऊपर बताए गए खाने के खर्च का इंतजाम मैं कर सकता हूँ। चूँकि मैंने खर्च का यह अनुमान जल्दी में तैयार किया, इसलिए यह संभव है कि कुछ कुछ मुद्दे मुझसे छूट गई और इसके ही अतिरिक्त खाने के खर्च के सिवा मुझे स्थानीय स्थितियों की जानकारी नहीं है, इसलिए मैंने अनुमान में भूलें भी हो सकती है। यदि अहमदाबाद सब खर्च उठाए तो विभिन्न पदों विभिन्न मदों में खर्च इस तरह होगा। किराया, बंगला, खेत का खेत की जमीन, किताबों की अलमारियों का खर्च, बढ़ई के औजार, मोची के औजार, बच्चों, अहमदाबाद में स्थापित आश्रम का संविधान स्वयं गांधी जी ने तैयार किया था। इस संविधान के मसविदे से पता चलता है कि यह भारतीय जीवन का निर्माण किसी प्रकार करना चाहते थे। चार पतीले चालीस आदमियों का खाना बनाने के योग्य, दो छोटी पतीलियाँ दस आदमियों के योग्य, तीन पानी भरने के पतीले या तांबे के कलश के चार मित वैशाख बदी तेरह मंगलवार ग्यारह मई उन्नीस सौ पंद्रह के समय। बच्चों, आप इसे ध्यान से पढ़िए। नीचे कुछ प्रश्न हैं, उनका उत्तर देने का अभ्यास कीजिए। आपको कॉपी में यानी नोटबुक में सुंदर राइटिंग में करने हैं। धन्यवाद।